Hello dear student, welcome है आपका हमारे YouTube channel VKT Chemistry में। देखिए बच्चों, 27 को आपका केमिस्ट्री का बोर्ड एग्जामिनेशन है, तो आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूं जो बहुत ही शॉर्ट है, 10-15 मिनट की वीडियो है, लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो देखने से पहले गारंटी है, मैं केवल 20 क्वेश्चन बोर्ड पर लिखने वाला हूं। मेरे पास कोई स्मार्ट बोर्ड नहीं कि पहले से लिख के रखा हूं, इसलिए मुझे लिखना पड़ेगा। तो मैं तो 20 क्वेश्चन ऐसे लिखने वाला हूं जो आपके बोर्ड एग्जाम में श्योर एंड शॉर्ट आएंगे। 27 तारीख को होने वाले पेपर के बाद आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर जो आपने 20 क्वेश्चंस बताए थे उनमें से कितने क्वेश्चन पेपर में आए। पक्का मुझे तो लगता है बीसों आ जाएंगे, ऐसा मुझे लगता है कि बीसों क्वेश्चन आ जाएंगे। लेकिन देखिए, चलिए क्वेश्चन नंबर 1, फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आप ध्यान दीजिए, एक होता है पॉजिटिव और निगेटिव डेविएशन, डेविएशन क्लियर। एक होता इसी में है azeotropes, azeotropes minimum boiling maximum boiling, इसी में सोल्यूशन चैप्टर इसी में है, इसी में है 0.4% NaCl को RBC के साथ मिक्स करेंगे तो क्या बनाएगा, इसी में है RO reverse osmosis, और इसी में है आइसोटोनिक, आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक। पक्का पहला क्वेश्चन रहा ये। और इन सबके एग्जाम्पल्स, इन सबके केवल एग्जाम्पल कि पॉजिटिव डेविएशन का क्या एग्जाम्पल है, निगेटिव का क्या एग्जाम्पल है, एजियोट्रॉपिक मिक्सचर क्या होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग, मैक्सिमम बॉइलिंग, इनके एग्जाम्पल क्या है। क्लियर। चलिए पहला क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, कोहलराउश लॉ, कोहलराउश लॉ इसी दूसरे में पार्ट है, ये लॉ बेसिस है, लॉ बेसिस क्वेश्चन है। हेनरी लॉ, हेनरी लॉ नहीं पूछता है, इसका एप्लीकेशन, इसका एप्लीकेशन, ठीक है। Third Faraday law, Faraday law, law नहीं पूछता है, इस पर न्यूमेरिकल आएगा फैराडे लॉ पर, ठीक है। Fourth Kohlrausch law, Henry law, Faraday law, ठीक है। और आप यहां पर जानेगा, हाँ लास्ट में आप ये तीन जानिएगा, और आप थोड़ा सा जान सकते हैं Raoult's law, Raoult's law, clear. आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर सुनिए, Nernst equation, Nernst equation delta G equal to minus N F E naught cell, इसी चैप्टर का है, इसी चैप्टर का है, ठीक है, सुनिए रहिए, सुनते रहिएगा, ठीक है। उसके बाद molar conductance, molar conductance, equivalent conductance, इसकी यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट क्या होगी चैप्टर थर्ड में। Nernst equation, delta G, molar conductance और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस। और सुनिए button cell, button cell, mercury cell, fuel cell, fuel cell, example with reaction, example with reaction, example भी उसके बारे में, रिएक्शन भी आपको लिखा आना चाहिए। चलिए हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया। आइए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो सुनिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है। Pseudo first order, pseudo first order, ठीक है, unit, unit for rate constant, rate constant के के लिए यूनिट क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड, मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन और फर्स्ट ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर और हाफ लाइफ पर न्यूमेरिकल आएगा। और एक ब्लंडर चीज सुनिए, बड़ी चीज सुनिए, क्वेश्चन इस पर आएगा कि अगर हम रेट दो गुना करें तो, अगर कंसंट्रेशन दो गुना करें तो रेट कितना गुना हो जाएगा, कंसंट्रेशन तीन गुना करें तो रेट कितना गुना हो जाएगा। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर चार रहा, ये हमारे क्वेश्चन नंबर चार रहे। मैं आपको ट्वेंटी क्वेश्चन बताने वाला हूँ, सिक्सटीन क्वेश्चन हमारे पास और बचे हैं जहाँ से आपको पढ़ के जाना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इरेज कर रहा हूँ। गारंटी है यहाँ से क्वेश्चन आएगा, हो सकता है बीसों क्वेश्चन आ जाए, मे बी हो सकते हैं सारे क्वेश्चन आ जाए, लेकिन गारंटी है। और अभी न्यूमेरिकल क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ, न्यूमेरिकल मैं अपलोड करूँगा पीडीएफ, वहाँ से आप देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि उसको लिखना थोड़ा कठिन है। चलिए अब आगे बात करते हैं, सुनिए, अब बात सुनूं, अब बात सुनिए। डी ब्लॉक में आइए, डी ब्लॉक में पांच चीज, पा-, पांच, पहले नंबर एक copper plus, copper plus aqueous solution में अनस्टेबल होता है क्यों? Question number two, E naught value copper की पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव होती है क्यों? Why the E naught value of copper is positive. Question number third, मतलब ये हमारा क्वेश्चन फाइव है, मैं बीस बताने वाला हूँ, बीस में से पांचवें नंबर पे छोटे छोटे क्वेश्चन है। Question number third, K two, K two C R two O seven का preparation, preparation reaction, preparation reaction, dichromate, dichromate का preparation reaction. Clear. Question number six पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर डाइक्रोमेट का रिएक्शन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। एफ ब्लॉक का जैसे मान लो दे दिया सीरियम प्लस फोर में कितने अनपेयर्ड हैं, कितने अनपेयर्ड हैं, या सीरियम प्लस फोर जो है वो स्टेबल है कि अनस्टेबल है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया। क्लियर। इसलिए और आपसे पूछेगा lanthanide contraction, lanthanide contraction. Clear. अच्छा, magnetic moment mu is equal to under root N N plus two Bohr magneton पर क्वेश्चन आपसे आ सकता है। ठीक है, सुनिए छठवां, छठवें का एक पार्ट और रहा, एम एन प्लस थ्री और chromium plus two D four configuration दिखाते हैं, जिसमें से एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एक्ट करता है, एक रिड्यूसिंग की तरह ऐड करता है। क्यों? डी ब्लॉक का ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। क्लियर? बाकी सुनिए, catalytic property, melting point, boiling point, ये सब आपको देखना है। मैं आपको एक्सपेक्टेड वो क्वेश्चन बता रहा हूं जिनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। बैलेंस बॉन्ड थियरी कोऑर्डिनेशन में C O F six minus three ऐसे दे देगा और पूछेगा बताओ इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, इसमें मैग्नेटिक मूवमेंट क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछेगा। Question number, question number seventh का ही एक पार्ट है, सेवंथ का ही एक पार्ट है। आपसे क्रिस्टल फील्ड थियरी का डायग्राम पूछेगा कि ऑक्टाहाइड्रल के लिए क्या है, टेट्राहाइड्रल के लिए क्या है। इसी का एक पार्ट आईयूपीएसी पक्का एक आएगा, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का आईयूपीएसी एक और लिख रहा हूं, पूछेगा C O C L three into six H two अगर दो मोल ए जी एन ओ थ्री से रिएक्ट कर जाए तो बनने वाले कंपाउंड का फार्मूला क्या होगा, तो बनने वाले कंपाउंड का फार्मूला क्या होगा। आपसे पूछेगा डेल जीरो ज़्यादा है पेयरिंग एनर्जी से, पेयरिंग से ज़्यादा है डेल जीरो, तो आप बताओ कॉन्फ़िगरेशन कैसे फिलअप करोगे, कॉन्फ़िगरेशन कैसे फिलअप करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाएं। आपको दे देगा सी ओ ई एन का होल थ्राइज ऐसा कुछ और कहेगा बताओ क्या ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म दिखाएगा या नहीं दिखाएगा, क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म दिखाएगा या नहीं दिखाएगा। पक्का ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ, ये रहा क्वेश्चन नंबर आठ। बने रहिए लास्ट तक, बारह क्वेश्चन और बचे हैं, बारह क्वेश्चन और बचे हैं जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ट्वेल्व क्वेश्चन और हैं जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ध्यान से समझिएगा। वो ट्वेल्व क्वेश्चन और क्या है देखिए, ये मैं केवल उन क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं जो पक्का आएंगे, हंड्रेड परसेंट जिनके आने की संभावनाएं हैं, गारंटी। मैं फिर बोल रहा हूं ट्वेंटी सेवन को पेपर होगा, आप वीडियो के लिंक पर कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर आपने जो बीस क्वेश्चन बताए थे उनमें से कितने क्वेश्चन डायरेक्ट पेपर में आए हैं या उससे रिलेटेड क्वेश्चन डायरेक्ट आ गया है। क्लियर? आइए अब हमारा मामला है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। अब मामला है ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। चलिए देखते हैं ऑर्गेनिक। बेटा इसमें इनके डाल दो, हाँ इसमें डालो डॉक्टर कैप। ठीक है, सुनिए ऑर्गेनिक में पहला, पहला, पहला सुनिए, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सबसे पहले बायो मॉलिक्यूल, और हमारा क्वेश्चन नंबर नौ रहा ये, आपको पढ़ना, आपको जानना है, prove that, prove that glucose, glucose have six O H group, glucose have carbonyl group, carbonyl group. ऐसा एक क्वेश्चन है, ये आपको पढ़ना है, ये आपको पढ़ना है। क्लियर? अच्छा, नाइन का ही एक पार्ट है, नाइन का ही एक पार्ट है, आपको जानना है एनोमर।
एनोमर क्या होगा, म्यूटारोटेशन क्या होगा, इन्वर्ट शुगर क्या होगा, इन्वर्ट शुगर क्या होगा, और डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन क्या होगी, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन क्या होगी। क्वेश्चन नंबर टेन पर आ जा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर टेन पर ग्लाइको, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज क्या है, पेप्टाइड लिंकेज क्या है, पेप्टाइड लिंकेज क्या है। Next, secondary structure of protein क्या है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन क्या है, ग्लोबुलर और फाइब्रस प्रोटीन के एग्जाम्पल्स क्या है, ग्लोबुलर और फाइब्रस प्रोटीन के एग्जाम्पल्स क्या है। ठीक है, इसका एक पार्ट है classification, classification of what, carbohydrate. और सबसे इंपॉर्टेंट ये है, आपको दे देगा माल्टोज, गैलेक्टोज, सुक्रोज, और पूछेगा कि माल्टोज किससे किससे मिलके बना है, सुक्रोज किससे किससे मिलके बना है, गैलेक्टोज किनसे किससे मिलके बना है, ये आपको बताना पड़ेगा। माल्टोज, सुक्रोज, गैलेक्टोज किससे किससे मिलकर बना है। तो इतनी बातें आपको यहां से जाननी है, इंपॉर्टेंट। मैं बहुत नहीं लिख रहा हूं, मैंने फिर बोला हम उन्हीं क्वेश्चन पे डिस्कस कर रहे हैं जो बोर्ड में आना है। तो चलो भाई दस क्वेश्चन हो गए हैं, दस और बचे हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आता हूं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आते हैं, ध्यान दीजिए क्या है, basic, basic character, basic character of amine, amine, ठीक है। और इसी में acidic, acidic character of, acidic character of alcohol, carboxylic, alcohol carboxylic acid, मतलब जैसे आपको ऐसा दे देगा और यहाँ OH लगा देगा, यहाँ एन ओ टू लगा देगा, ऐसा दे देगा, यहाँ OH लगा देगा, यहाँ ओ सी एच थ्री लगा देगा और पूछेगा बताओ किसका एसिडिक कैरेक्टर कम है, किसका एसिडिक कैरेक्टर ज़्यादा, किस वजह से। और यहीं पर, यहीं पर पी के ए और के ए किसका कम है किसका ज़्यादा, ये भी आपको ध्यान देना है, ये भी आपको ध्यान देना है। तो चलो भाई क्वेश्चन नंबर ग्यारह हो गया, क्वेश्चन नंबर ग्यारह हो गया, नौ क्वेश्चन और बचे, नाइन क्वेश्चंस हमारे पास और बचे हैं जो पेपर के पैटर्न में पूछे जाने की पूरी उम्मीद है। तो आइए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर बात करते हैं। ट्वेल्व पर सुनिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की हम बात करते हैं तो आपको जानना है फ्रेयान, आपको जानना है डीडीटी, फ्रेयान, डीडीटी, क्लियर। आपको जानना है Primary secondary tertiary, Lucas reagent, Lucas reagent. Next Tollens, Tollens, Fehling, Fehling, iodoform, iodoform test, ये जानना है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आते हैं। Kolbe, Kolbe, Reimer Tiemann, Cannizzaro, Cannizzaro, Williamson, H B Z, H B Z, Kolbe, Reimer Tiemann, Cannizzaro, Williamson, H B Z, Sandmeyer, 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 ठीक है। मैं नेम रिएक्शन लिख रहा हूं। Kolbe, Reimer Tiemann, Cannizzaro, cross aldol, cross aldol, ठीक, और aldol, aldol, cross aldol, carbyl amine, carbyl amine, carbyl amine, Hofmann, Hofmann bromide, clear, Hofmann bromide. Question number thirteen, alcohol, alcoholic KOH और एक्वस केओएच से रिएक्शन करके प्रोडक्ट आपका क्या बनेगा? अल्कोहलिक केओएच एक्वस केओएच से क्या बनेगा, इसी का पार्ट है। अगर के एन ओ फोर आ जाए तो अल्कोहल को किस में बदलेगा, अगर पीसीसी आ जाए तो किस में बदलेगा, क्लियर। अगर सी आर ओ थ्री आ जाए तो अल्कोहल को किस में बदलेगा, याद रहे अगर कॉपर पाँच सौ तिहत्तर केल्विन आ जाए तो अल्कोहल को किस में बदलेगा, रीजेंट। अगर L I A L H four आ जाए लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड तो क्या बदलेगा, किस में कन्वर्ट होगा, एल्डिहाइड किस में कन्वर्ट होगा, सी एच ओ को किस में कन्वर्ट करेगा। अगर N A B H four आ जाए, N A B H four आ जाए तो किस में कन्वर्ट करेगा, रिएजेंट हैं ये सारे लोग, ठीक है, किन में कन्वर्ट करेगा, ठीक है, ये आपको ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर हम ध्यान देते हैं, ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर ध्यान हमको देना है, ध्यान देना है। और क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि आपको टोटली पढ़ना है कि रिजोनेंस जब होता है तो partial double bond, double bond character आ जाता है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाता है, उसकी वजह से कब बॉन्ड लेंथ कम होती है, कब बॉन्ड लेंथ ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आर्थोनाइट्रोफिनॉल, आर्थोनाइट्रोफिनॉल और पैरा नाइट्रोफिनॉल में कौन स्टीम वोलेटाइल होगा, और इसी का पार्ट है, इसी का पार्ट है कि अल्कोहल, अल्कोहल और हाइड्रोकार्बन में किसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा? अल्कोहल और हाइड्रोकार्बन में किसका मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा? ठीक है, आइए चार क्वेश्चन और बचे हैं, चार क्वेश्चन और बचे हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। सुनिए, करेगा क्या, आपको कंपाउंड दे देगा ऐसा, ऐसा मान लो दे दिया, क्लियर, और इससे कहेगा अगर इसका रिएक्शन हम सनलाइट में कराएं, सनलाइट में कराएं, सी एल टू से कराएं, तो बोलो आपका क्या बनेगा, प्रोडक्ट क्या बनेगा। सनलाइट में कराएं, सी एल टू से कराएं, तो क्वेश्चन पूछेगा प्रोडक्ट में किसका प्रिपरेशन होगा, प्रोडक्ट में किसका प्रिपरेशन होगा। क्लियर। चलिए चार क्वेश्चन हमारे पास और बचे हैं, हमारे पास चार क्वेश्चन और बचे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पाँच मिनट का पेशेंस और बनाएंगे, चार क्वेश्चन और बचे हैं हमारे पास। एक क्वेश्चन ये है एमीन चैप्टर का, coupling reaction, coupling reaction, coupling reaction और हिंसबर्ग री एजेंट। मतलब क्वेश्चन पूछता है कि one degree, two degree, three degree amine में डिस्टिंग्विश कैसे करोगे, पहचानोगे किससे? तो एक तो कार्बिल एमीन टेस्ट होता है, एक हिंसबर्ग होता है और एक कपलिंग रिएक्शन है जिससे आप पता पाएंगे। कपलिंग तो मान लो अलग है, ठीक है। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 17, और क्वेश्चन नंबर 17 का ही, 17 का ही एक पार्ट मैं और लिखने चल रहा हूं जिसका नाम है डाइएजोटाइजेशन। ये डाइएजोटाइजेशन क्या होता है? जो डाइजोनियम बनता है उसी को डाइएजोटाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। चलिए मैं आ रहा हूं क्वेश्चन नंबर 18, मैं आ रहा हूं क्वेश्चन नंबर 18 में। 18 में क्या है? Dehydration, dehydration of alcohol, dehydration of alcohol. आपको जानना है कि अल्कोहल का डिहाइड्रेशन कैसे होता है, कौन अच्छे से अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करेगा। क्लियर। अच्छा, इसी अल्कोहल के डिहाइड्रेशन में आपको एक चीज जानना है जिसका नाम है नाइट्रेशन। एक रिएक्शन ये सब में पढ़ लीजिएगा, nitration, Friedel Craft, Friedel Craft, halogenation, halogenation, ठीक है। ये नाइट्रेशन, फ्रीडल क्राफ्ट, हैलोजिनेशन, ये सब इसमें कॉमन रिएक्शंस दिए गए हैं, कॉमन रिएक्शन दिए गए हैं जिनसे आप प्रोडक्ट का प्रिपरेशन आसानी के साथ कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सोचना पड़ा बच्चों, एक मिनट का समय मुझे दीजिएगा, एक मिनट का टाइम दीजिएगा, बस दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं। यस, इसी में जान लो S N one and S N two reaction नहीं पूछेगा आपको, एग्जाम्पल देख पूछेगा कौन अच्छा देता है एस एन वन और कौन अच्छा देता है एस एन टू, ठीक है। कौन एस एन वन अच्छा देगा और कौन एस एन टू रिएक्शन अच्छा देगा, ये आपसे पूछ सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एस एन वन और एस एन टू रिएक्शन कौन आपसे ठीक ठाक देगा। क्लियर। चलिए दो क्वेश्चन और बचे हैं, वेट करिए, दो क्वेश्चन और बचे हैं। अब एक्सपेक्टेशन देख रहा हूं क्या क्या हो सकता है दो क्वेश्चन में।
चलिए एक हमको पढ़ना है क्वेश्चन नंबर 19, cumene to phenol, cumene to, cumene to phenol, हमको जानना है क्यूमीन से फिनॉल कैसे बनेगा, साइनाइड से कार्बोक्सिलिक कैसे बनेगा, साइनाइड से कार्बोक्सिलिक कैसे बनेगा, अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक कैसे बनेगा। ठीक है, ये हमको कन्वर्जन जानना है। और लास्ट क्वेश्चन नंबर 20, लास्ट क्वेश्चन नंबर 20, ध्यान दीजिए, लास्ट जो हमारा है ये क्वेश्चन नंबर 20, इस पर आपको एक पढ़ के जाना है, Clemmensen, Clemmensen Wolff Kishner reduction, Clemmensen Wolff Kishner reduction. और क्वेश्चन नंबर 20 में आपके पास अगर कोई अरिहंत का या कोई सैंपल पेपर होगा तो आप उसके पीछे चले जाना। एल्डिहाइड कीटोन में क्वेश्चन दिए गए हैं कि अगर ऐसा क्वेश्चन है कि two four two four D N P dinitrophenol react with, react with such type of compound, then react form compound B, then react form compound C, इस तरीके के 4-5 क्वेश्चन दिए गए हैं। उनको आप अपने आप से ट्राई करना, अपने आप से देखना, ट्राई करना कि कैसे प्रोडक्ट बनेगा। क्लियर बच्चों? अगर 27 को होने वाले आपके पेपर में, अभी न्यूमेरिकल की बात मैंने नहीं किया है, न्यूमेरिकल का पीडीएफ मैं नीचे कनेक्ट करूंगा और उस पीडीएफ को कनेक्ट करते समय ऊपर मैं न्यूमेरिकल, उसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल हैं, मैं नंबर लिखूंगा कि फला फला क्वेश्चन नंबर का न्यूमेरिकल आप जरूर पढ़ लीजिएगा। अगर न्यूमेरिकल्स और थियरीज आज बताई गई बातों से फंसती है तो जरूर वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दूर तक शेयर करो। Thank you for watching.